दोस्तों, कुछ समय पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें हमने कहा था कि आज हम महंगाई की बात करते हैं, आज हम प्याज के दाम, पेट्रोल के दाम बढ़ने की बात करते हैं, कई बार बेरोजगारी पर भी कुछ लोग ज्ञान पेलते हैं। बात सही भी है, ये सब कुछ बेसिक चीजें हैं, इनके महंगे होने से महीने का जो बजट है वो गड़बड़ा ही जाता है। लेकिन आज के माहौल को देखते हुए इस महंगाई का रोना रोने वालों के लिए एक बात समझना बहुत जरूरी हो गई है कि महंगाई से कहीं ज्यादा बड़ा मुद्दा जो अब हो गया है वो है जिंदा रहना। आप फ्लैशबैक में मत चले जाना कि भाई कोरोना में लोग किस प्रकार से मर रहे थे इसलिए आज जिंदा रहना बड़ी चीज है, वो समय चला गया। अभी जिंदा रहने का मतलब है आपको कोई मार ना दे। आज सबसे ज्यादा जरूरी चीज है सुरक्षा, आपकी जान की सुरक्षा, दंगों से आपके घर की सुरक्षा, आपके खुल के जीने की सुरक्षा, आपके सम्मान की सुरक्षा, आपकी भावनाओं की सुरक्षा। Ramnavami के अवसर पर पूरे देश में जो कुछ हुआ वो हम सब ने देखा। इससे दो कदम आगे निकलते हुए Hanuman jayanti पर Delhi के Jahagngirpuri में जो दंगे हुए वो भी हम सब ने देखा। अब अगर दो सालों में दो दो दंगे झेल चुकी Delhi को अब भी ये समझ नहीं आ रहा है कि सस्ते लालच के चक्कर में आप अपनी जान जोखिम में डाले बैठे हो, तो इनका भगवान ही मालिक है। आज आप जिंदा रहो, वो सबसे ज्यादा जरूरी है। अरे जिंदा रहोगे तभी तो सुबह की चाय पीते हुए योगी जी को चार गाली दे पाओगे ना। उसके लिए आपकी सांसों का चलना जरूरी है। जिंदा रहोगे तब ना पेट्रोल की महंगाई को लेकर धरने पे बैठने के काबिल रहोगे। जिंदा रहोगे तब ना सीएए का विरोध करोगे। लेकिन फ्री बिजली के चक्कर में आप Delhi में बार-बार एक ऐसी सरकार बना रहे हो जिसकी बुनियाद ही झूठ पर टिकी हो, जो टैक्स पेयर्स की गाढ़ी कमाई के पैसों को अपनी राजनीति चलाने के लिए इस्तेमाल कर रहा हो, जो कि ये Delhi में बिजली फ्री करके कर भी रहे हैं, जहां लोगों को सुरक्षा से ज्यादा महीने का दो सौ रुपये बचाना बेहतर ऑप्शन लगता है। तो वो समय दूर नहीं जब Delhi में ये दंगे आम हो जाएंगे। आप जब अपना मुख्यमंत्री चुनते हो तो ये सोचकर चुनना चाहिए कि इसके रहते हम और हमारा परिवार कभी दंगों की भेंट नहीं चढ़ेंगे। पूरे देश में Ramnavami पर अनेकों घटनाएं देखने को मिली। अगर कहीं कोई एक घटना भी नहीं मिली तो वो प्रदेश था उत्तर प्रदेश, जबकि ये देश का सबसे पॉपुलेटेड राज्य है। ऐसा क्यों हुआ आप सब जानते हैं। Yogi Aditynath ने आम पॉलिटिशियन से अलग हटकर राह चुनी और ऑन द स्पॉट फैसला करना शुरू कर दिया। दंगाइयों के पोस्टर्स लगवाकर उन्हें वर्ल्ड फेमस तो किया ही, उनके घरों से दंगों में बर्बाद वस्तुओं की भरपाई भी करवाई और जब जरूरत पड़ी अपनी खास अस्त्र बुलडोजर का भी उपयोग भली प्रकार से किया। अब इसका रिजल्ट आप सबके सामने है, कहीं कोई दंगे नहीं हुए, लेकिन Delhi दंगाइयों का गढ़ बनता जा रहा है। क्यों? क्योंकि यहां की सरकार अंधी, बहरी और गूंगी होती जा रही है। इन्होंने शिक्षा और स्वास्थ्य के नाम पर जो आतंक मचाया हुआ है, जी हां, मैं इसे आतंक ही कहूंगा, क्योंकि जो चीज है ही नहीं उसे बताकर आप वाहवाही लूटे जा रहे हो, तो फिर इसका मतलब ये अपनी पार्टी के माध्यम से आप आतंक ही मचा रहे हो। एड्स देकर जबरदस्ती लोगों के माइंड में भरे जा रहे हो कि आपने Delhi को लंदन बना दिया है, जबकि असलियत आपके सामने है। Delhi लंदन नहीं, एक समय का कश्मीर बन चुका है। 1990 की वो काली रात जब कश्मीरी हिंदुओं को न केवल अपना घर छोड़ना पड़ा था बल्कि अपनी इज्जत भी लुटवानी पड़ी, जान भी गंवानी पड़ी। उस रात से कुछ दिन पहले का समय वहां भी ऐसा ही रहा होगा जैसा अभी Delhi के लोग महसूस कर रहे हैं। शायद यही कारण है जाने कितने लोग Delhi के आसपास के इलाके, खासतौर से नोएडा में शिफ्ट होने के लिए मजबूर हो रहे हैं। इस जहांगीरपुरी राइट्स में गिरफ्तारी हुई मोहम्मद अंसर की, जिसके बारे में बताया जाता है कि इस दंगे का मुख्य आरोपी यही है। कस्टडी में ले जाते समय मैं डरेगा नहीं साला स्टाइल करते दिख रहा था ये। जिस प्रकार से इससे पिछले दंगों का मुख्य आरोपी ताहिर हुसैन आम आदमी पार्टी का नेता था, उसी प्रकार से इस बार भी जहांगीर राइट का मुख्य आरोपी भी आम आदमी पार्टी का ही नेता है। तो मुझे लगता है अब इससे ज्यादा कहने के लिए कुछ बचा नहीं है। Delhi पहले रेप सिटी कहलाई जाती थी, अब क्राइम में नंबर वन होती जा रही है। इसलिए सबसे ज्यादा जरूरी है कि नेता वो चुने जिस पर आपको विश्वास हो कि ये हमारे जान माल को सुरक्षित रख सकता है, ना कि उस पर जो हर महीने आपको दो सौ रुपये बचा दे और छठे महीने आपकी जान ही ले ले। ये दो राज्य Delhi और उत्तर प्रदेश, ये बहुत अच्छे एग्जाम्पल्स हैं ये समझने के लिए कि नेता अपने पद का दुरुपयोग करे तो किस हद तक नीचे गिर सकता है, और वहीं एक नेता अपनी जनता को बचाने के लिए दायरा तोड़कर बाहर भी निकल सकता है। इसी डिफरेंस को जिस दिन लोगों ने समझ लिया उस दिन उन्हें सरकार चुनना आ जाएगा। शायद पहली बार उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री को देखकर लोगों को यह फील हो रहा होगा कि सही मुख्यमंत्री चुनने का क्या फायदा होता है, और यही Delhi वालों को भी महसूस हो रहा होगा कि गलत मुख्यमंत्री चुनने का क्या खामियाजा भुगतना पड़ सकता है। विरोध करो, सरकार का विरोध करो, उनकी नीतियों का विरोध करो, लेकिन उसके लिए पहले सरकार ऐसी चुनो जो तुम्हें जिंदा रख सके। उसके बाद आराम से हाथ में तख्ता लेकर घूमो सड़क पर। कम से कम आपके घर वालों को यह उम्मीद तो रहेगी कि उनका बेटा शाम को वापस आ ही जाएगा। आज सबसे बड़ी चिंता माँ बापों को यही है, और इन सब के लिए क्या जरूरी है? सही सरकार चुनना। जय हिंद, वंदे मातरम।